नमस्काल स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बाद फेसे आज की बड़ी खबरे मुख्य समाचान आपके लिए लेकर आए जहां पर पहुंचाएंगे इस वीडियो के माध्यम से देल दुनिया की तमाम लेटेस्ट जानकारियां तक आज की बड़ी खबरे जानने के लिए स में जलू लिखेगा बी सपोर्ट इंडिया गठवंधन राहुल गांधी की भाद जोड़ो नए यत्रा आज दोस्तों यहां पे पूर्ण होने जा रही है और वहीं अब एक राली का युजन किया गया है जिसमें जोड़ास्त भेड़ देखने को मिली है लोगों का काम करती हैं वहीं दोस्तों राहुल गांधी ने कहा कि जब तक मैं जीवी तूं भाजपा समिधान को नश्ट नहीं कर सकती है सीधा इसारा 530 लोगों में दोस्तों बीजेपी के खास कुछ उद्रोग पती और इनके मित्रों के तरफ था राहुल का इसारा राहुल ने कहा क भी राहुल गांधी ने बड़ा दावा किया है उन्होंने का कि हमाई सरकार आई तो यहां पर युबाओं किसानों आदि सभी का ख्याल रखा जाएगा और कॉंग्रेस ने जो गारिंटियां दी है उन्हें भी पूरा किया जाएगा प्यधान वंत्री मोधी का वयान हो पूछ रहे कि असली पपू कौन जी है दोस्तों आपको रताते चले देश में आदर साचान सहीता लागू हो गई है और इसी के साथ अब कमान चुनाओ आयोक के हाथ में है और दूसरी तरह प्यधान मंत्री मोधी भी सभाए कर रहे हैं एक कारक्यम के दौरान प्यधान मंत चुनाओ होने हैं लेकिन 2047 में तो कोई लोग सभा चुनाओ है ही नहीं जिसके बाद सोचल मीडिया पर लोग प्यधान मंत्री मोधी के बयान को लेकर भी अपनी पितिक्रिया वेक्ट कर रहे हैं ट्रोल किये जा रहे हैं पियम मोधी दोस्तों बताते चले चुनाओ एव ने जहां लोग सभा चुनाओ का सेडिल बताते हुए अलान किया कि देश में इस बार साथ चर्णों में चुनाओ होंगे लेकिन इतने लंबे सेडिल को लेकर भी पच्छी पार्टियां सवाल उठा रही हैं इसी करा मेटी अंसिक नेता चंद्रमा भट्या चारा ने कहा कि साथ फेश तक चुनाओ को खिशने से बड़ी जेबाली पार्टि को फायदा मिलेगा मालिका अजुन खडगे ने कहा कि साथ फेश का मतलब है कि मोदी को पूरे देश में घूमना है आपको बताते चाहें दोस्तों साथ फेश में चुनाओ का मतलब है बीजेपी के पास जो फंड है चंदा है उसका भरप्रूप प्रयोग किया जाएगा चुनाओ पेचार में और वहीं आपको बता दें कि इस पूरे मामले पर मलिका जुन खडगे ने कहा कि प्रधान मंती देश भर में घूम घूम के प्रचार करने के लिए समय चाहते हैं इसलिए चुनाओ आयोग ने दवाओ में साथ चर्णों में चुनाओ को रखा है अगली अपडेट आ रहे है उत्त्र्पदेश के मौँसे जहाँ पर चुनाओ से पहले ग्राऔटों ने चुनाओ का बैशकार किया है जी हाँ वाई संक्या में ग्रामीर कर रहे हैं चुनाओ का बैशकार लगमग 10 अजाग ग्राफों की संक्या बताइ जा रही है जिससे कि सीधे सीधे लोग सबम चुनाव में पत्यासियों को भारी नुक्सान होने वाला है रेलवे फाटक की मांग को लेकर ग्रामेंड धर्णने पर भी पैटे हैं खास तोर से बीजेपी नेताओं की तो गामों में एंट्री ही बैन कर दी गई जिया दोस्तों उनके गुसने पर पित्रवन लगा दिया गया जहां कहीं भी बीजेपी नेता जा रहा है वहां पर इन्हें काफी विरोद का सामना करना पड़ रहा है आम जनता बीजेपी की असल सब्सक्राइब को नहीं बचा सकती है अपडेट निकल के आ रही है ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में दावा अमेरिका में सुरू हुई अडानी से जुड़ी कंप्रियों के खिलाफ जांच बड़ा जटका भायत के दिगज उद्वक पती पीम मोदी के मित्र गौतम अडान में जाच की जा रही अमेरिका के प्रिसिद मीडिया संस्थान ब्लूमबर्ग ने इसको लेकर एक लंबी रिपोर्ट भी प्रिकासित की है रिपोर्ट के मुतावे कि इस जाच के जरिये यहां पता लगाने की कोसिस हो रही है कि अडानी समू की किसी कंपनी या फिर इस से ज जोड़ो नया यत्रा का आज समापन इस अफसर पर मुंबई के सिवाजी पार्क में विसाल राली आयुजित की गई इंडिया गढ़ंदन के कई बड़े नेता मुंबई पहुंच चुके हैं राहुल गंदी मुंबई में आज यहां पर दोस्तों इस यत्रा के समापन पर ए अगर कॉंग्रेस ना होती तो इस देश को आजादी नहीं मिलती यदि कॉंग्रेस ना होती तो इस देश को नेतों तुभी नहीं मिलता यदि कॉंग्रेस ना होती तो पाकिस्तान के दो टुकड़े ना होते देख सकते हैं संजेर राउत सिपसेना यूवीटी के नेता कॉंगेस के किये तारीफ बीजेपी को घेरा है वहीं दोस्तों आपको बताते चले न्याय संकल्प पद्यात्रा हो रही है मुंबई में और इसमें बोली है स्वराः भासकर आपको बताते चले इंडिया गट्हंन के नेता तो सांगे ही इसके साथ जानी मानी हस्तिया भी सामिल हूइ थैं बताते चले सोरा भासकर बोली है आज सत्ता में नफरत की राजनीती की जा रही है और उसी नफरत को मिटाने के लिए ये निया यत्रा निकाली गई यहाँ पर दोस्तों यह अपडेट निकल के आई है अगली ख़बर कियों बढ़ते हैं बिगडेकिंग निउज दिल्ली के सियम अरविन्द केजरिवाल को बीते दिन दोस्तों दिल्ली की राऊज रेवनीव कोट से जमानत मिली इडी ने दो मामलों में सिकार्थ दरज की थी और यहाँ पर दोस्तों जमानत मिल गए लेकिन नवह समन भेज़ाए ईडी ने दिल्ली के CM अर्विंद केजरिवाल को ED ने समन भेज कर अब 18 मार्च को पुछ ताज के लिए बुलाया है यहां समन दिल्ली जल बोड में कतित रूप से गरवड़ी से जुड़े मामले यानि मनी लॉंडिंग को लेकर केस है आम आदवी पार्टी के नेता दिल्ली के CM केजरिवाल पर पी एम एले के तहते हैं दूसरा मामला है हाला कि हम आदवी पार्टी आरोप लगारी की एडी अरविंद केजरिवाल को एक के बाद एक जूटे मामले में फसाने की साजिस कर रही है और यहां मैं दोस्तों इन समन को अवैद बता रही है जिसके चलते सी हम केजरिवाल अभी तक एडी के समच नहीं पेस हुए और एडी भी है लगातार उन्हें पेस होने के लिए समन भेज रही है जल गोड मामले में 18 माज तो भाहीं दिल्ली के कति सराब नीती घोटाली की जाच में सामिल होने के लिए 21 माज को यहां पे बुलाया है एडी ने चुनाओ तरीखों का एलान होते ही सभी भी पच्छे दल चुनाओ पेचाल में जुटगा इसी क्रम में पूर्वस्यम अखिलेश आदब का बड़ा वयान बोले यह चुनाओ लोग तंतर की अगिनी परिच्छा है अगर बीजेपी जीती तो लोगों का बोर्ट का अधिकार भी छीन लेगी सम्मिधान बदल देंगी यह लोग अखिलेश आदब ने कहा कि बीजेपी को किसी भी हालत में जीतने नहीं देना है आप लोग सोच समझ कर बोर्ट करें क्यूंकि यह आखिरी मौका है जब आप लोग तंतर की रच्छा कर सकते हैं इसके बाद बीजेपी सम्मिधान बदल देगी यह आज की बड़ी खबर मु किसमा चाहते अगर वीडियो पसंद आया हो आपको तो लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा अपने दोस्तों में भी आप सभी का धन्यवाद जय हिंद जय भारत